हेलो दोस्तों, बिल्कुल नए वीडियो में आप सबका बहुत ज़्यादा स्वागत है। ये है बिल्कुल नया royal enfield का classic 350। तो इसके बारे में हम लोग पूरी डिटेल्स में जानकारी ले लेंगे। इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल्स में बताऊंगा कि इस गाड़ी को आपको लेने चाहिए कि नहीं, क्या ये गाड़ी में आपको जो फीचर्स चाहिए वो फीचर सेट है या नहीं, तो वो पूरे डिटेल्स हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो ज़रूर से subscribe कर ले, ऐसे और भी ज़्यादा वीडियोस मैं लाता रहूँगा। तो सबसे पहले दोस्तों इसकी जो डिज़ाइन पे आते हैं तो ओवरऑल जो डिज़ाइन है वो बिल्कुल सिमिलर रखा गया है classic 350। अगर दूसरे आप देखोगे तो बिल्कुल classic 350 ही लगेगा आपको, दूसरी बाइक जैसी वाइब नहीं आएगी। बट अगर आप नज़दीक आओगे तब आपको लगेगा कि हाँ थोड़ा चेंजेस जो है वो आपको दिखेगा, माइनर माइनर चेंजेस है दोस्तों। बट ओवरऑल अगर देखा जाए तो royal enfield ने काफ़ी मेहनत की है इस बाइक पे और वो लोग ने बहुत सारे चेंजेस किए हैं जो कि ऊपर से नहीं दिख रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा कमेंडेबल है royal enfield के इंजीनियर्स की तरफ से। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं दोस्तों बिना देरी किए। तो दोस्तों सबसे पहले आते हैं इसके हेडलैम्प पे। आप देख सकते हो हेडलैम्प जो है वो बिल्कुल सिमिलर रखा गया है, बिल्कुल सेम रखा गया है। बट एक चीज़ आप डिफरेंस नोटिस करोगे पिछले वाले हेडलैम्प से, वो है इसकी जो आ, मतलब लेंस है, मतलब ये जो कांच है ये ज़्यादा मतलब राउंडेड शेप नहीं है, ये बिल्कुल फ्लैट टाइप का कांच है जो कि इसको थोड़ा मतलब अलग लुक दिखाता है। ऑल्दो इसके पास भी आपको कैप मिल जाएगा। और पायलट लैम्प जो है ये आपको बल्ब वाले मिलेंगे। इस पूरी गाड़ी में आपको एलईडी का नामो निशान तक नहीं मिलेगा, कंप्लीट जो है वो हैलोजन यूनिट है। सामने हाई बीम लो बीम दोनों ही हैलोजन है और यहाँ पे इंडिकेटर्स देख सकते हैं, राउंड इंडिकेटर्स दिए गए हैं और ये भी आपको हैलोजन का ही मिलेगा। तो सामने जो फ्रंट फोक्स है ये आपको टेलीस्कोपिक फोक्स मिल जाते हैं। दिखने में आपको यूएसडी जैसे दिखते हैं क्योंकि यहाँ पे फोक कवर लगा हुआ है, बट ये जो फोक है ये पहले से इम्प्रूव किया गया है। ये आपको 41 mm के टेलीस्कोपिक फोक्स मिल जाते हैं, पहले से ज़्यादा मोटे हैं और ज़्यादा आपको आ, मतलब स्टेबल जो है वो प्रोवाइड करेगी ये राइड अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस टूर करते हैं। तो सामने की जो टायर आप देख रहे हैं ये 19 इंचेस की रिम है और ये स्पोक व्हील है दोस्तों। इसमें आपको ऑप्शंस भी मिल जाते हैं, स्पोक है फिर अलॉय व्हील्स है, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। सामने का जो टायर है वो सी एट का रबर है और ये हंड्रेड सेक्शन का टायर है। आ, सामने पीछे दोनों ही आपको सी एट के ही मतलब टायर्स मिल जा रहे हैं। ग्रिप जो है वो डिसेंट है, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि कमाल का ग्रिप है, बट जो ओवरऑल ग्रिप प्रोवाइड करते हैं वो डिसेंट आपको ये प्रोवाइड कर देते हैं। दोस्तों ब्रेकिंग की बात करें तो सामने आपको जो है वो 300 mm की डिस्क मिल जा रही है, काफ़ी बड़ी है और इसमें आपको टू चैनल एबीएस की सपोर्ट मिल जा रही है। सामने और पीछे दोनों ही साइड आपको एबीएस की सपोर्ट जो है वो मिलेगी। और इसमें जो कैलिपर्स यूज़ किए हैं वो है बाइब्रे के कैलिपर्स। और ट्रस्ट मी दोस्तों ये काफ़ी अच्छे कैलिपर्स है। ब्रेकिंग मतलब स्टॉपिंग पावर जो इन ब्रेक्स का है वो काफ़ी अच्छा है। मैं इसके बारे में आपको राइड रिव्यू में ज़रूर से बताऊंगा, तो उसके लिए आप ज़रूर से मेरे चैनल को subscribe कर ले ऐसे और भी ज़्यादा वीडियोस देखने के लिए। अब ये ये जो फ्रेम देख रहे हो आप, ये जो फ्रेम देख रहे हो ये कंप्लीट नया फ्रेम है दोस्तों। और जो इंजन है ये मीटियोर से डेराइव किया हुआ इंजन है, ये जे सीरीज़ का इंजन है। आपको ये आपको 349 सीसी का एयर ऑयल कूल्ड इंजन है, जो कि 20.2 bhp का पावर तकरीबन 6000 6100 आरपीएम के आसपास बनाता है और 27 एनएम का पीक टॉर्क ये बनाता है 4000 आरपीएम पे, जो कि काफ़ी कम आरपीएम लेवल है। हॉर्न प्लेसमेंट यहाँ पे आपको दिया हुआ है। दोस्तों जो गियर बॉक्स है वो है आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स और आपको यहाँ पे हील एंड टो शिफ्टर मिल जाता है। कमाल की बात देखें दोस्तों, इसमें आपको किक रॉड नहीं मिलता, किक रॉड जो है वो यहाँ से मिसिंग है। ओवरऑल जो इंजन है वो आपको एयर कूल्ड है, इसके बारे में भी आपको पूरा <laughs> डिटेल्स जो है वो राइड रिव्यू में देखने को मिल जाएगा। हीटिंग इश्यूज़ या वाइब्रेशंस, उन सारे चीज़ों के बारे में उसमें कवर कर दूंगा। हील एंड टो शिफ्टर काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, ऑल्दो हम लोग जो है हील एंड टो शिफ्टर्स ज़्यादा यूज़ नहीं करते, मोस्टली टो शिफ्ट ही यूज़ करते हैं, बट मैंने आज हील का मतलब हील एंड टो दोनों कॉम्बिनेशन यूज़ किया, काफ़ी अच्छा लगा मेरे और काफ़ी कंफर्टेबल भी लगा है। तो बेसिकली ये जो पार्ट देख रहे हो यहाँ पे आपका ECU है, अंदर अगर आप झाँकोगे वो साइड से मतलब दिखेगा इसका ECU जो है वो यहाँ पे ये वाला देख रहे हो आप, ये वाला इसका ECU है। और पहले से आपको जो मतलब ये एग्जॉस्ट पाइप है ये आपको थोड़ा फैट मिलेगा, क्योंकि कैटलिटिक कन्वर्टर जो है वो इसके अंदर ही दिया हुआ है, इसीलिए मतलब ये पहले से और भी ज़्यादा स्टबी दिखता है। ऑफकोर्स किक रॉड मिसिंग है, यहाँ पे आपका रियर ब्रेक ब्रेक लीवर है। फुट पेग्स बिल्कुल नए दिए हैं, मीटियोर से अगेन डिराइव किया हुआ है। यहाँ पे आपको royal enfield का लोगो मिल जाता है। इस वाले पर्टिकुलर एरिया पे आपको बैटरी रहता है, यहाँ पे आप खोल के बैटरी का ऑप्शंस और बाकी जितने भी कनेक्टर्स है वो पूरे यहाँ पे रहेंगे। टैंक की आपको थर्टीन लीटर्स की फ्यूल टैंक मिल जाती है। और ये वाली हैल्कन सीरीज़ है दोस्तों, टोटल फोर्स मतलब ऑप्शन है आपको। एक है रेडिच, उसके बाद हैल्कन, उसके बाद आपको मिलता है सिग्नल, उसके बाद आता है क्रोम। तो क्रोम में ही आपको एक स्पेशल फीचर मिलता है, वो है ट्रिपल नेविगेशन। बाकी किसी बाइक में आपको ट्रिपल नेविगेशन जो है वो फ़िलहाल के लिए नहीं दिखेगा, क्योंकि मतलब वर्ल्ड वाइड चिप शॉर्टेज है और उसके वजह से आपको फ़िलहाल के लिए ट्रिपल नेविगेशन इन सारे वेरिएंट्स में आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे जो टैंक पैड है ये दिखने में भी कूल है और इसका यूजेबिलिटी भी बहुत बढ़िया है। ये आप मतलब इसको अच्छी तरह से ग्रैब करके हाईवे पे चला सकते हो, आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी। अब सीट हाइट जो है वो 805 mm है, पहले से काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है सीट, ओवरली ज़्यादा स्क्वुशी या मतलब बहुत ज़्यादा स्टिफ बिल्कुल नहीं है। मैंने अभी अभी थोड़ा बहुत टूरिंग करके आया हूँ और ये जो सीट है वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। अब पीछे जो पिलियन सीट है इसको भी इम्प्रूव किया गया है पहले से, ये और भी ज़्यादा स्पेशियस हो गया है। मैंने मेरे डैड को बिठाया था पिलियन सीट में और मैंने उनसे फीडबैक लिया है कि कैसा है कंफर्ट कैसा है, तो उन्होंने बताया कि ओवरऑल जो कंफर्ट है वो काफ़ी बढ़िया है। फुट पे मतलब प्लेसमेंट जो है वो ठीक ठाक है, मैं ये नहीं बोलूँगा कि मतलब आ, अच्छा है बट फुट पेग पोजीशन इसमें ठीक ठाक है, दोनों ही फुट पेग पोजीशन बट सामने के फुट पेग से मुझे थोड़ा मतलब कंफर्ट का प्रॉब्लम है और मुझे थोड़ा कंप्लेंट है, उसके बारे में भी मैं आपको ज़रूर से बता दूँगा। तो दोस्तों जो एग्जॉस्ट है वो काफ़ी लंबा और स्टबी आपको एग्जॉस्ट मिल जाता है और एग्जॉस्ट नोट भी इसका काफ़ी ज़्यादा मतलब मीटियोर से मेल खाता है, तो वैसा ही टाइप का ही आपको एग्जॉस्ट नोट जो है वो इससे मिलेगा। जो रियर सस्पेंशन है वो आपको six step adjustable rear suspension आपको मिल जाता है, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो और काफ़ी अच्छा बिल्ड क्वालिटी जो है वो royal enfield ने यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे classic 350 का आपको लोगो मिल जाएगा। पीछे की तरफ अगर आप आओगे तो यहाँ पे जो डिस्क है ये आपको 270 सेवेंटी mm का आपको रियर डिस्क मिलेगा। अगेन सिंगल पिस्टन का कैलिपर है बाइब्रे का। पीछे का जो रियर टायर है वो भी सी एट का है। 120 सेक्शन का आपको रियर टायर मिल जा रहा है और जो ओवरऑल रिम है वो है 18 इंच का। अब ये जो आपको टेल लैम्प मिल जा रहा है इसमें आपको एलईडी का कहीं पे भी नामो निशान मिल जाएगा, नहीं मिलेगा बेसिकली। तो पूरे बाइक में आपको एलईडीज नहीं मिलेंगे। बल्ब है, क्लासिक है, इसीलिए आपको रेट्रो जो फीलिंग है वो देने के लिए आपको कंप्लीट बल्ब सेटअप दिया हुआ है और पूरे सर्कुलर मतलब लाइट दिया हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे royal enfield की लोगो आपको मिल जा रही है और यहाँ पे आप देख सकते हो ये है आपका सारी गार्ड, या यहाँ पे फीमेल फुटरेस्ट, अच्छा क्रोम यहाँ पे टच दिया हुआ है। जो बिगेस्ट डिफरेंस है वो है ये इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप देख सकते हो। यहाँ पे मतलब धूप के वजह से यहाँ पे नहीं दिखेगा आपको। बेसिकली ये बैकलिड है, वाइट कलर की बैकलिड आपको मिल जाती है इस वाले इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में। यहाँ पे माइल्स पर आवर और किलोमीटर्स पर आवर में दोनों ही में आपको दिया हुआ है। यहाँ पे छोटे से tail tail lights, neutral, ABS indicator, battery indicator सब दिया हुआ है। और ये जो है आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया हुआ है जिसमें फ्यूल गेज है दोस्तों। आफ्टर डिकेड यहाँ पे आपको फाइनली फ्यूल गेज जो है वो दिखने को मिल जाता है। यहाँ पे टाइम देता है, काफ़ी यूज़फुल है। सर्विस इंडिकेटर यहाँ पे इको मोड भी बताता है, अगर आप फिफ्टी के नीचे चलाते हो तो आपको बेसिकली यहाँ पे इको बताएगा, वो आपको ज़्यादा मतलब माइलेज देगा अगर आप इको में चलाओगे। यहाँ पे टिपिकल नेविगेशन रहना चाहिए, यहाँ पे नहीं है। royal enfield का लोगो आपको classic 350 का लोगो आपको मिल जाएगा। इसी में ही आपको लॉक फंक्शनैलिटी मिल जाती है जो कि आपको यहाँ पे होता था पिछले वाले वेरिएंट में, इसी में ही लॉक को इंटीग्रेट किया गया है। ओवरऑल जो फिट एंड फिनिश है वो काफ़ी बेहतर है और इस वाले में ही आपको ट्रिप जो है मिल जाएगा। यहाँ पे आपका बटन है, इससे आप एक्सेस कर सकते हो। ये ट्रिप वन है, ये ट्रिप टू है, ये आपका ओडोमीटर है। ओवरऑल जो स्विच गियर क्वालिटी है वो काफ़ी बेहतर है, मीटियोर से ली गई है, जो कि मतलब लीवर्स है वो काफ़ी वाइड है और आप आराम से इसको पकड़ सकते हो। बट इसके कुछ कैवियार्स है, जैसे आ, अगर आप इसे चला रहे हो तो ये जो स्विचेस है इनको रीच करना बहुत मुश्किल है और ये वाले भी मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल से आपके फिंगर्स जो है वो यहाँ तक आएंगे। तो स्विच गियर में क्वालिटी तो बहुत अच्छा है बट रीचेबिलिटी बिल्कुल नहीं है। आप मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करोगे खाली हॉर्न को मतलब रीच करने में। यहाँ पे आपका इंजन किल स्विच और आपके हैज़ार्ड लैम्प मिल जाता है। इसको ऑन करके आपको बताता हूँ कैसा दिखता है ये। तो ये कुछ ऐसा दिखता है, ये है इसके हैज़ार्ड लैम्प्स। काफ़ी यूज़फुल है हैज़ार्ड लैम्प्स। और यहाँ पे आपके पायलट लैम्प्स मिल जा रहे हैं पूरे, ऑफकोर्स आपको बल्ब वाले ही मिल रहे हैं। ओवरऑल ये है classic 350 guys. Price start हो तो वन लाख एटी फोर थाउजेंड और ऑन रोड जाते हैं टू लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड तक। अगर आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो मेक इट योर्स प्रोग्राम के तहत, तो आपका टोटल जो कॉस्ट रहेगा वो तकरीबन तकरीबन टू लाख एटी फाइव या टू लाख नाइन्टी थाउजेंड तक पड़ेगा। कंप्लीट एक्सेसराइज्ड वर्जन बोल रहा हूँ मैं, बिना एक्सेसरीज के two lakh forty five two lakh fifty के आसपास आपको मिल जाएगा पूरी गाड़ी। बट एक्सेसराइज वर्जन चाहिए तो आपको तकरीबन बीस से तीस हज़ार रुपये आपको ज़्यादा पड़ेंगे। होपफुली गाइस आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो ज़रूर से लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए ऐसे और भी ज़्यादा वीडियोस के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको यूएसबी का सॉकेट मिल जाता है और डिफ़ॉल्ट मिलेगा आपको, हर एक बाइक में मिलेगा। तो बेसिकली आप अपने स्मार्टफोन को यहाँ पे माउंट करके चार्ज कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट ये बनाता है फीचर।